नमस्कार मैंन समाथ और आप देख रहे हैं City News और हम दिखा रहे हैं आपको इस वक्त सबसे बड़ी खबर जो की बरेली से आ रही है हमारे साथ जुड़ रही है महिला कॉंग्रेस अद्यक्ष पिरदेश अद्यक्ष है सुपनिल सर्मा जी जो की बता रही है कि किस तरीके से ज हमें जो चार चरण के चुनाब जो संपन हो चुके हैं और उसके बाद जो भी और चरण में चुनाब होना बाकी है इसी के साथ ही 2024 के जो लोकसावा के चुनाब है उसकी फ्तहमी फाइनल के रूप में विधान सावा के चुनाब को जो देखा जा रहा है इसके लिए हम जान मैं देखा था कि पश्यम में थोड़ा सा महिलाओं की भागीदारी अगर मैं राजनीती में कहूं तो कम थी लेकिन आज जब से मैंने ये पत्समाला है महिलाओं में जागरुक्ता सबसे पहले आई है कॉंग्रेस के प्रती भी और उनके दाइत्वों के प्रती भी और उनके हक लड़की हुँ लड़ सकती हुँ इस नारे के को बुलंद करते हुए मैंने पूरे पश्छम यूपी में महिलाओं को एकतरत किया है संगठन तयार किया है और आप जानते हो कि आज महिलाओं मेरे साथ खड़ी है और बिल्कुल कंदे से कंदा मिला के चल रही हैं आगे भी इस संगठन को मैं ना सर्फ पश्चे में बलकि पूरे उत्ता प्रदिश में चाहूंगी कि विसरत रूप से इसको आगे बढ़ाती रहूं अगर मैं आखे मून करके बात ना करूं तो साफ तोर पर मैं ये तो कही सकती हूं जानती हूं ये कहें कि हम सरकार नहीं बना रहे हैं लेकिन अगर कोई सरकार बनेगी तो हमारे विना बनेगी भी नहीं क्योंकि जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि कॉंग्रिस ने जनाधा था अपना बढ़ाया है लोग आज कॉंग्रेस के साथ जुड रहे हैं अगर मैं कहूँ तो अगर किसान की आवाज तो कॉंग्रेस थी आप जानते हैं किसानों का मुद्दा अगर जोरदार तरीके से तो वह कॉंग्रेस थी aगर महिलाओं के हकों की और महिलाओं को सशक्त करने की बात आई तो वो सिर्फ हमारी दीदी ने किया है कॉंग्रेस पार्टी ने किया है कहीं भी पीड़ता की आवाज या किसी पीड़त परिवार की आवाज कहें तो वो कॉंग्रेस पार्टी तो कॉंग्रेस पार्टी ने लगातार कदम बढ़ाया ह है उसका हर कारेकरता हर घर के साथ जुढा रहा और लगuenciaर हमारा काम चला है जमीनी तौर पर तो यह तो कह सकते हैं कि हमारा जनातार बढ़ा है लोगों ने हमें आगे बढ़ाया है consort प्रद्देश में चाहए हैं nie उन्हें दुलार रहे हैं प्यार दे रहे हैं सम्मान दे रहे हैं हां रही बात अगर सरकार बनाने की तो हम जानते हैं यह तैयारी हमारी हो चुकी है और 24 में आपको इसका बहुत बड़ा रूप भी देखने को मिलेगा और हमें फाइदा भी होगा अगर बात करें तो कॉंग्रेस की काफी जो है इसमें अस्वंजस की रही चुनाव नजदीक था और इस तरीके से जो कई चीजे घटना करम जो लगातार होते चले गए उसमें इस बार बरेली में क्या खास नज़राने वाला है जैसे आप भी बरेली से हैं जी जी देखे चुनाव हुआ है कहते हैं हमने कर्म किया है हमारा हर कारेकरता प्रत्याशी चाहे कोई भी हो पर हमारा हर कारेकरता पूरे जोर तन मन और धन से प्रत्याशियों के साथ जुड़ा रहा है आगे आपको बड़ा बदलाव दिखेगा क्योंकि दस मार्श को जब result गोशित हो जाएगा चीजे हो जाएंगी तो कहीं न कहीं हमारे संगठन में भी एक अच्छे तोर पे बदलाव होगा और निश्चे तोर पे सकरात्मत बदलाव होगा चाहे वो महिला कॉंग्रेस हो चाहे वो आपका यूथ में हो चाहे बाकी जिलाव में हो बदलाव आपको देखने को मिलेगा उन लोगों को मेरे मानने में नीजी तोर पे मैं ये कहना चाहूँगी मैं उन लोगों के साथ हूँ और उन लोगों को जरूर आगे लेकर आना चाहूँगी जिन्होंने इस चुनाव में दिलो जान से लड़ाने का काम किया है अपने प्रतियाशियों को और कॉंग्रेस पार्टी का कही न कहीं वो वफदार सिपाही आगे आना चाहिए तो मैं हाई कमान से और बाकी सभी से यही बोलना चाहूंगी कि इन लोगों को मैं आगे लेकर आप सुन रहे थे महिला प्रिदेश कॉंग्रेस अद्यक्ष हैं आप सुपनिल सर्मा जी जिन्होंने बताएगी किस तरीके से जो अभी की वास्तिवी किस्तिती है उसको पूरा जो है अब्जर्व कर रही है और ब्लूप्रिंट तैयार हो चुका है दोजार चौविस की में लड़ाई जो की कॉंग्रेस पार्टी लड़ने जा रही है उसका जो समी फाइनल था वो उत्रप्रिदेश का 2022 का बिधानसवा चुनाव जो की लगबख संपन होने के लिए आगे बढ़ चुका है पांच में चरण का चुनाव हो चुके हैं बाकि तीन चरण के चुनाव भ करती हुए नजर आएगी तो कहीं ना कहीं यह साफ हो चुकी है कि कॉंग्रेस लगातार अब मंधन कर चुकी है और जमीन पर वी उतर चुकी है जनाधार बढ़ेगा तभी कुछ और हासिल हो पाएगा तभी 2024 का जो यह नाव है वो पार हो पाएगी उसकी तैयारी अब कॉं न्यूजबरीली लाइफ कैमरा परसन सत्यान के साथ मैं अन्शमातूर नमस्कार